शाम को चार घंटा काम और चार हजार रोपे की कमाई बिल्कुल सही सुना दोस्तों आज हम जान कर लेंगे एक ऐसे बिजनस की अगर आप शाम को सिर्फ चार घंटा काम भी करोगे तो रोज के आप चार हजार रोपे कमा सकते हैं दोस्तों मैं आपको जिस बिजनिस के जानकारी देना चाह रहा हूँ छोमारे पास दो मसीन लगे आपके लिए यह ओगई एक ब्रेड मसीन और यह ओगई आपकी चिकन रोल मसीन यह दोनों मसीन गेश से चलेंगी अब यह हम आपको इसमें एक ब्रेड बना कर दिखाते हैं जिसके लिए आपका मक्खन लगेगा इसमें यह पेश्ट लगेगा यह एग लगेगा और बाकी यह सोस बहुत कम खर्चा होगा इसके अंदर आपका अब दरस्तों मसीन चालो करके दिखाते हैं आपको यह से मसीन चलती है यह मसीन चालो हो रही है अब यह हम इसमें आपको पहले एक ब्रेड बना कर दिखाएंगे इसके लिए हम इसमें पहले लगानों का मक्खन इस तरीके से मक्खन लगेगा इसके अंदर दोनों साइड मक्खन लगाना पड़ेगा इसमें इस तरीके से अब यह मक्खन लगाने के बाद अब हम इसमें पेस्ट डालेंगे अब यह हम इसमें अंदर डालेंगे पेस्ट डालने के बाद अब यह हम इसमें दोसरे साइड डालेंगे अब यह हम इसमें दोसरे साइड डालेंगे कि अपर मसाला डालेंगे आप इसी तरह से आप दूसरी साइड भी बना सकते हैं अब इसको अम ऐसे बंद कर देते हैं अब इससे इसको तैयार होने में 10-12 मिनिट लगेंगे इतने हम थोड़ा इंतिजार करते हैं कि इस तरीके से 10-12 मिनिट के अंदर तैयार होगा जाएगा हमको इसको दो सुन साइड से शेखने के लिए पहले इसको इधर से इधर पलटना पड़ेगा यह जब इधर से शी जाएगा इसी परकार आप इधर को इसके अंदर भी बना सकते हो हमारे दस मिनट हो चुके हैं पूरे अब हम इस प्रोड़क्ट को आपको पलट कर तैयार करके दिखाएंगे कैसे तैयार हुआ है यह देखिए हमारे पूरी तरीके से तैयार हो चुका है यह देखिए हमारा बर्गर बिल्गूल तैयार है बर्गर अब हम इसको पलेट मड़ाल कर कस्ट्मर को दे सकते हैं यह समय सोच डाल चुके हैं में मैं योणिट लेगाए अब यह देखिए हमारा तैयार है अब हम दूसरी मसीन चालू करते हैं आपको चिकन डॉल बना कर दिखाते हैं किस तरीके सबनेगा यहनुत नियकर फैले अंडे खोड़ेंगे यह फांड़ के लिए छार अंड़ बनाते स्क्र mounts तिमरेंगे मिरेंज। इसके अंदर मसाला डालेंगे ये ये समय हम नमक डालेंगे अब हम इस पेश्ट को अच्छी तरह से मिलाएंगे के ये हमारा पेश्ट तैयार हो चुका हम इसको बराबर कफ के अंदर डालेंगे कि यह हमने चेक अफ में बराबर कर दिया है अब यह हम इसके अंदर मखंडा लेंगे थोड़ा-थोड़ा सम्में अब यह सम अम सम इसके अंदर अंडर डालेंगे अब यह हम इसके अंदर चिकन सोसेश लगाएंगे सर शुरू में हमने कहा था कि चार घंटा काम चार हजार की कमाई कैसे क्या किया जा सकता है सर यह हमारी मशीन है इसमें एक ब्रेड बनेगा इसके अंदर एक साथ आप दस पीस बना सकते हो जिसमें एक पीस की लागत आईगी लगबग 15 रूपे जिसको आप 40 रूपे में सेल कर सकते हो लगबग आप अगर दिन में 100 पीस बैशने हो इसका 4 गंटे अंदर अंदर तो लगबग आप इसले 5000 रूपे कमा सकते हो और इसका यह जो हमारी मशीन है इसमें भी लगबग आपकी पंदर रुपे के लागात आईगे एक रोल की यह आप तीस रुपे में भी सेल कर सकते हो लगबग आप इसका सो पीस बेखते हो आपका तो इसमें आप 15 रुपे कमा सकते हो इसाथ यह पर पिस इसमें पंदर पीजिशनी शुरू करना चाहता है इसका जो फारमिला है वोतों मिलेगा नहीं कैसी कैमेलेघा उसको कैसी स्चेगा ऊसका फॉर्मिलाक लेगा हमारे पास आना पड़ेगा सीखने के लिए यह सका पहा देंक जी तो सर ऑलास्ट सवाल है मुझे यह बता ये इन दोनों की मँच सकते हैं बिजनेस के लिए इसको हम पब्लिक पेरेस में कहीं भी लगा सकते हैं बाजार में रेलवे स्टेशन पर कहीं भी जहां भीड़वार वाला एरिया हो वहां लगा सकते हर जगा चली सत्यू आपकी वीडियो पसंद आया होगा अगर आप यह बिजनेस शुरू करना चा